बारती जनता पार्टी के मेरे सभी कारकरता बहनों योंगाईयों जिस गर्म जोशी के साथ आप लोगोंने स्वागत किया है इसके लिए मैं अपनी तरफ से आभार व्यक्त करता हूँ और साथ ही देश के सभी भारती जनता पार्टी के कारकरताओं का मैं अभिरन्न करता हूँ उनका स्वाधत करता हूँ आप सभी जानते हैं कि आज देश किन संकटों के तोर से गुजर रहा है स्वतंत्र भारत में लंबे समय तक हुकूमत किसी एक राजनिटिक पार्टी ने की है तो वह कांग्रेश पार्टी ने की है और जो भी इस देश के संकट पैदा हुए है उसके लिए जिम्बेदार ये दिक कोई पार्टी है तो वह कांग्रेश पार्टी है स्वतंत्र हारत के टिहाफ में 6 बर सो तक हम लोगों ने भी अपनी हुकोमत चराई है आदरणी अतल लिहारी बाट बेई जी अड़वानी जी के नेत्रतु में यहाँ पर सरकार चराई है आपने देखा होगा कि उसमें हमारे देश के अर्थवेवस्ता की साख पूरी अंतराष्टी जगत में बनी थी और भारत थी नहीं बलकि दुनिया का अर्थशास्त्री यह कहने को मजबूर हो गया था कि यह ऐसे ही भाजपा के नेत्रतु में हिंदुस्तान में सरकार चलती रही तो अग दिन दूर नहीं है कि 2020 आते आते भारत या दुनिया का सबसे धन्वान देश बन जाएगा दुनिया का सबसे ताकतवर देश बन जाएगा रुपे की कीमच डालर के मकाबले बराबर मजबूत होती रही और आज रुपे की कीमच डालर के मकाबले तेजी के साथ गिर रही है इस तच्चाई से भी हिंदुस्तान रही बलकि दुनिया का हर व्यक्त अच्छी तरह वाकिब है हमारे देश की अर्थवेवस्था पूरी तरह से पत्री से उतर चुकी है और ऐसी आर्थिक नीतियां इस कांग्रेश की हकूमत में अपनाई है कि अमीर और गरीब के बीज की खाई निरंतर बढ़ती चली जा रही है और जब अमीर और गरीब के बीच की खाई बढ़ती है आई की विशंता बढ़ती है तो उस देश को संकटों से कोई ताकत बचा नहीं सकती है और मैं समझता हूँ कि इस देश के समक्षी जो बहुत सारे संकट है इन संकटों से यदि कोई राइनितिक पारटी निजाद दिला सकती है तो केवल आग की हमारी राइनितिक पारटी भारती ये जंता पारटी ही दिला सकती है आज यह सारी राइनितिक पारटियां केवल वोट बैंक की राइनिति कर रही है हाल में ही आपने भारत सरकार के ग्लिह मंत्री शिंदे का भी बयान सुना है जिसमें उन्होंने कहा कि भारतिये जंता पारटी और राश्ट्रिये स्वेमशे वक्रसंग के में बड़ाबर आतं रास्तवादी विशारधारा को लेकर भारतिये जंता पारटी ने अपनी यात्रात प्रारंब की हो उस भारती जंता पारटी के उपर इतना बेवन्याद और लियाधार आरोप चस्ता करने की यूर्ट जो है कांग्रिस के ग्रिव मंत्री के द्वारा की जा रही है रास्तिय स्वेम्शेवक संग के बारे में भारत ही नहीं सारी दुनिया जानती है सारी दुनिया का सबसे बड़ा स्वेम्शेवी संग्ठन यदि कोई है तो रास्तिय स्वेम्शेवक संग है और जब कभी इस डेश के ऊपर कोई संकत आई है कोई आपदा आई है तो उस समय अपने सीने का बटन खोल कर ख़़े होने का काम यह किसी ने किया है तो हमारे रास्टी शोक संग और भारती यह जनता पार्टी के कारिकरताओं ने किया है और आप यह जानते हैं कि रास्ट्रवादी विशारधारा की जब 1950 में उस आधार पर हम लोगों ने जनसंग जैसी राजनीतिक पार्टी की अस्थातना की थी तो उसके संस्थातक का ज्यक्च पंडित शामा प्रसाद बुखर जीते हैं और उस समय कास्मीर जो भारत का ही हिस्सा था कांग्रेस की हुकोमत थी ऐसी रिवस्था कर दी थी कि हमारे हिंदुस्तान का ही कोई व्यक्त यरी कास्मीर में प्रवेस्थ करना चाहता है तो बिना पर्मिट के हुआ कास्मीर में प्रवेस्थ नहीं कर सकता है लेकिन एक ऐसे रास्टबादी देता हमारे पंडिश शामा परसाद मुकरजी थे जिन्होंने कहा कि कास्मीर हमारा था, कास्मीर हमारा है और कास्मीर हमारा रहेगा दुनिया की कोई ताकत हमसे अलग नहीं करकती है और इसमुद्वे को लेकर नोंने काफवीर में प्रवेस करने का फैसला किया और नोंने अपना बलिदान दिया है बैदोबायो आजार भारत में देश की रेकता और अखंडता के लिए अपना बलिदान देने वाला राजनेता यदी को यहा है तो हम जिस राजनितिक पारती के कार करता हैं इसी राजनितिक पारती की राष्ट्रवादी विशारधारा का प्रप्वेत्व करने वाले हमारे भारतिय जंसन के पूर्वा अध्याच्य पंडित शामा प्रसाद मुखर जी रहे हैं कि सतंत्र भारत में एकता और अखंड़ता को लेकर बल्याम देने वाला कोई दूसरा राज देता नहीं है। उस भारतिये जनता पारती के उपर इस प्रकार का बेब बुनियाद और निराधार आरो कि वल ओत बैंक की राजीत को ध्यान में रखकर कांग्रेस के मंत्रियों के द्वारा लगाये जा रहा है। उनके द्वारा पूरी कोशिश यथ की जा रही है। हिंदुस्तान की आबो हवा में सामप्रदा इक्ता का जहर भोल दिया जाए। ताकि हम अपनी चुनावी सफलता हासिल कर सकें। लेकिन कांग्रेस के दोस्तों से कहना चाहता हूँ। राजवीत यदि की जानी चाहिए तो केबल चुनावी सफलता हासिल करने के लिए राजवीत नहीं की जानी चाहिए। और इशी सोच के आधार पर इसे हंदुस्तान में भारतिय जनतापारटी काम कर रही है। और भाईनों भाईयों भाजपा ने यहावी आभान किया है कि 24 तारिक से 24 जनवरी से यावी कल से जो ग्रिह मंतरी का ब्यक्तब्य रहा है उसको लेकर सारे हिंदुस्तान भर में हम आंदोलं करेंगे। मैं आप सब से निवेजन करना चाहता हूँ जो हमारा संघर्स होना चाहिए और प्रभावी होना चाहिए और हमारी यह भरपूर कोशिश होगी हम इसे लाजिकल एक तक ले जाएं और उनके गहर जिम्बे नारामा व्यक्तब्य की हम सब की और से भरतना होनी चाहिए। आज के आउसर पर बहुत ज़्यादा कुछ न कहते हुए मुझे देश के अपने कर्मत, समर्पित और जुझारू कारकरताओं पर पूरा भरोशा है। मुझे यह भी विश्वास है कि आज समाज की अंतिम सिरी पर जो बैटें हैं, दलित हैं, शोशित हैं, पिछरे हैं, इनकी सेवा की जिम्बेदारी भी अपने कंगों पर कोई उठा सकता है, तो हमारा भारतिये जंता पार्टी का ही कारकरता उठा सकता है। आज उनकी तरब किसी की नजर नहीं है। और सच है कि उनकी तरब भी, यदि किसी राजितिक पार्टी की नजर है, तो वह भारतिये जंता पार्टी की नजर है। बहनों भाईयों, इसे हम अपना धर्वाने, गरीबों की सेवा करना, गरीबों के आत्म विश्वात को उपर उठाना, यही हमारे जीवन का लक्ष होना चाहिए, और द्रह निश्य के साथ, द्रह शंकल्प के साथ, इस लक्ष को हासिल करने के लिए हम सभी अपने कदम आग बढाएं, यही आप सभी कारकरता बहनों भाईयों से, और हिंदुस्तान के सभी कारकरता बहनों भाईयों से अपील करते हुए, और आप सब के प्रतियाभार व्यक्त करते हुए, अपना निवेदन समाप्त करता हूँ